सञ्जुक्त व्यपार मंदल की महानगर अध्दक्ष अश्रू महेंदू द्वारा कोरोना नाइट कर्फ्यू को लेकर महानगर वासियों से घरों में रहने की अपिल की गई साथी साफधानी बरतने एवं मास्क पहनने बार-बार हाथ सावून से धोने को लेकर भी लोगों से अपिल की गई आपको बता दें कि पूरी दुनिया के साथ साथ हमारे भारत देश में भी कोरोना वारिस के नए वेरियर्ज ओमिक्रॉन के मामले बढ़ते जा रहे हैं जिसको देखते हैं वो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पूरे उत्तर प्रदेश में 25 दिसंबर से एक कोरोना नाइट कर्फ्यू का एलान किया गया ताकि ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों पर अंकुष लग सके अशु महिंद्रू का कहना है कि दुनिया में खाली हात आ हैं और खाली हात ही जाना है अगर कुछ करना है तो लोगों की मदद कीजिए तकि लोग मरने के बाद भी आपको और आपके नाम को याद रखें वहीं हमारे समधाता को महानगर युवाध धक्ष अशु महिंद्रू ने जानकारी देते हुए बताया कि उतरप्रदेश सरकार द्वारा बटे कोरोना वायरस के नई वेरियंट ओमिक्रॉन के मामलों के चलते कोरोना नाइट कर्फ्यू लगाए गया है तकि ओमिक्रॉन जै सरकार के साथ डिए जो बिमारी नहीं आई यह करोना वायरस के बाद और अधान मंतरी में भी काया है कि और मैं विबारी नेता भी हूं तो मैं विबारी के साथ पर्चाषान के साथ two है जैसा पर्शहाजन केई वैसा पर्शहाजन के साथ चलना महानगरवासियों से यह अपीज्ट यारा बजर कोई नहीं जी और उसके बाद सरकार के साथ रहें और विपारी के साथ रहे सारा विपारी एक रहेगा तो सरकार के साथ रहें तो रवार हाथ दोते रहे सेनीटराइज को हेंड वाउच और मास्क का प्रिव्योग करें और स्कूल कॉलिज बिल्कुल बच्चे को ना भेजा जाए भीडबार से दूर रहें और शादी विया में गेट तुगेधर कम करें जितना ये 31 इसम्मर आने वाली है इसका प्रिस्तेदारी में विपारी या बाहर का नेता या कोई भी चुनाव भी शुरू होने वाले हैं हम हमारे मुरादावाद हो या विदान सबाओ इस चुनाओं का भी आगे बढ़ा दिये जाए सरकार के साथ हूं मैं परदान मंतरी जी के साथ हूं